Hello friends, welcome to Quant Study. कैसे हैं आप सब? आज हम करने जा रहे हैं हमारे हाई लेवल क्वांट का पार्ट सेकंड, जिसमें मैं आपके लिए पाँच और क्वेश्चंस लेके आया हूं जिसे हम करेंगे आज सॉल्व। कुछ नया नहीं होगा, कंसेप्ट्स वही होंगे जो हमने प्री के लिए सीखे थे, बस थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा क्वेश्चन को डायरेक्शन देने के लिए। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। सो, बिना किसी देर के हम आते हैं हमारे क्वेश्चन की सीरीज़ पर। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, अगर एक बार आप खुद ट्राई करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज कीजिए और इसे खुद से ट्राई कीजिए। हम इसे लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे और सॉल्व करना शुरू करेंगे। देखने में ही पता चल रहा है कि ये है simple interest compound interest chapter का क्वेश्चन और ये कंपाउंड इंटरेस्ट का आएगा। तो इधर लिखा हुआ है Uday deposited a certain amount in the bank to earn C I at ten percent per annum. हमारे पास रेट है टेन परसेंट और वो भी सी आई का। नेक्स्ट लाइन कह रही है the difference of the interest on the amount between third year and second year. Interest की बात चल रही है थर्ड ईयर और सेकेंड ईयर के, उसका डिफरेंस है वन वन जीरो जीरो। तो यानी कंपाउंड इंटरेस्ट के केस में थर्ड ईयर तक बात जा रही है। हम अपना क्वेश्चन वैसे ही शुरू करेंगे जैसे करते थे। सो, हमने क्या किया, हमें पता है टेन परसेंट जो है वो है इंटरेस्ट रेट और तीन साल के है, तो टेन का क्यूब, तीन साल तक बात जा रही है तो क्यूब, दो साल तक बात जाएगी तो स्क्वायर। टेन का क्यूब आ गया हमारा प्रिंसिपल जो कि हुआ हजार। फर्स्ट ईयर दस परसेंट का इंटरेस्ट लगा तो हमारे पास इंटरेस्ट कितना आया सौ। अभी ये फर्स्ट ईयर की बात चल रही है। सेकेंड ईयर अगेन सौ तो आएगा जब इस पे दस परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा। पर सीआई में क्या होता है, प्रिंसिपल पे तो इंटरेस्ट मिलता ही मिलता है, उसके अलावा जो इंटरेस्ट होता है पिछले साल का उस पे भी इंटरेस्ट मिलता है। तो एक इंटरेस्ट और आया जो कि इस सौ पर दस परसेंट का लगा, तो ये आया इंटरेस्ट। सो अभी तक हमारा फर्स्ट ईयर का बन गया सारा, सेकंड ईयर का बन गया। अब बात करते हैं थर्ड ईयर की। थर्ड ईयर में सेम प्रिंसिपल पर लगेगा दस परसेंट का इंटरेस्ट, तो आपके पास आएगा हंड्रेड। देन इस पर लगेगा टेन, देन इस पर लगेगा वन, देन इस पर लगेगा टेन। हमारा क्वेश्चन कह रहा था कि थर्ड ईयर और सेकंड ईयर के इंटरेस्ट पे वन वन जीरो जीरो, यानी थर्ड ईयर और सेकंड ईयर के इंटरेस्ट का डिफरेंस है वन वन जीरो जीरो का। हमें उदय की अमाउंट जो उसने डिपॉजिट की थी वो देखनी है, यानी इसकी वैल्यू निकालनी है। अब हम क्वेश्चन हटा देते हैं और सिर्फ इसी पर काम करते हैं। सो, हमने जब ये चीज़ पढ़ी थी तो मैंने आपको बताया था कि ये चीज़ आई हमारे पहले साल के इंटरेस्ट, ये प्लस ये आया हमारा सेकंड साल का, और एक दो तीन चार, ये चार मिलके हमारा आएगा थर्ड ईयर का इंटरेस्ट। ठीक है, ये चीज़ मैंने आपको सब क्लियर की थी। अब बात करते हैं कि अगर मैं आपसे पूछूं कि सिंपल इंटरेस्ट क्या होगा तो आप कहेंगे कि ये जो कंप्लीट चीज़ है ये होगी हमारी सिंपल इंटरेस्ट। और अगर मैं आपसे पूछूं कि हमारा ओवरऑल कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होगा तो आप कहोगे कि ये जो 300 था ये तो होगा ही होगा, उसके अलावा एक, दो, तीन, चार ये चीज़ें भी इसमें ऐड होंगी, हमारा आ जाएगा कंपाउंड इंटरेस्ट। खैर हमारे इस क्वेश्चन की ये रिक्वायरमेंट नहीं है। हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि सेकंड और थर्ड ईयर का जो टोटल इंटरेस्ट है उसका गैप है वन वन जीरो जीरो। तो हम देखेंगे कि हमारे सेकंड और थर्ड ईयर का इंटरेस्ट टोटल कितना है। सौ और दस आ गया सेकंड ईयर का एक सौ दस, सौ दस आ गया एक सौ दस और एक, एक सौ ग्यारह और एक सौ इक्कीस। ठीक, गैप आ रहा है हमारा इलेवन यूनिट्स का। इलेवन की वैल्यू आ गई हमारी वन वन जीरो जीरो, तो वन की वैल्यू आ गई हंड्रेड। हमें निकालना था उसकी इन्वेस्टमेंट, सो इसमें एडिशन करने के बजाय हमने सीधा गैप निकाल लिया। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर है, हम इसे सॉल्व करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि रेशियो है ए और बी की स्पीड की three is to five. Next line कह रही है ट्रेन ए दिल्ली से भोपाल की तरफ जा रही है और दो घंटे बाद ट्रेन बी जो है वो भोपाल से दिल्ली की तरफ जा रही है। ठीक, तो हम ये चीज बना लेंगे। सो इतना हमने बना लिया। ठीक, ए जा रही है भोपाल की तरफ और बी आ रही है दिल्ली की तरफ। नेक्स्ट लाइन कह रही है distance between Delhi to Bhopal is seven twenty kilometre. ठीक, and both trains meet after six hours after starting of train B, then find speed of train A. So देखिए हमारा क्वेश्चन क्या डिमांड कर रहा है। क्वेश्चन ने सबसे पहले कहा कि पहले चला सिर्फ ए दो घंटे के लिए, तब बी नहीं चल रहा था। सो, उन दो घंटों में ए ने कुछ डिस्टेंस कवर कर लिया। जितना डिस्टेंस ए ने कवर किया वो कवर किया वो हम 720 में से माइनस कर देंगे। बचा हुआ डिस्टेंस ए और बी मिलके कवर करेंगे कितने time में, छह घंटे में। ठीक, इतना क्वेश्चन समझ आ गया। अब हम इसे करना शुरू करेंगे। देखिए ए की स्पीड है यहाँ पे थ्री, हमने थ्री एस मान ली, बी की मान ली हमने फाइव एस। ए कितना time चल रहा है, टू आवर्स चल रहा है, जब तक बी नहीं चल रहा तब तक सिर्फ ए चल रहा है। तो ए ने कितना डिस्टेंस कवर किया होगा, डिस्टेंस होता है हमारे पास स्पीड इनटू time, स्पीड है थ्री एस, time है टू और डिस्टेंस आ गया हमारा सिक्स एस ए के लिए जो उसने दो घंटे में चला है। ठीक, तो हमने यहाँ लिख दिया कि डिस्टेंस जो अभी तक ए ने कवर कर लिया वो हो गया सिक्स एस। तो डिस्टेंस बचा कितना, अब ये वाला डिस्टेंस जो है वो ए और बी कवर कर रहे हैं, ए जा रहा है इस डायरेक्शन में, बी आ रहा है इस डायरेक्शन में, यानी हमारे यहाँ रिलेटिव स्पीड का फॉर्मूला लगेगा। दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं तो रिलेटिव स्पीड होगी ऐड। तो रिलेटिव स्पीड हमारी आ गई five S plus three S which is equals to eight S. इतनी चीज समझ आई। एट एस है हमारी स्पीड, time वो कितना ले रहे हैं सिक्स आवर्स का, तो स्पीड इंटू time हमारा ये आ जाएगा डिस्टेंस। तो हम लगाते हैं अपनी इक्वेशन, सॉल्व करना शुरू करते हैं।
सो ये लिखी स्पीड, ये लिखा time, स्पीड इंटू time होता है डिस्टेंस, ये लिखा डिस्टेंस। अब हम इसे सॉल्व करेंगे। सिक्स एट ज़ार हो गए forty eight, forty eight S is equals to seven twenty minus six X, और ये जो माइनस सिक्स है इधर जाके प्लस हो जाएगा। सो फिफ्टी फोर एस आ गया हमारा सेवन ट्वेंटी, और एस की वैल्यू आ गई seven twenty divided by fifty four, जिसको हम कह सकते हैं three sixty divided by twenty seven. So हमारे पास वन की एस की वैल्यू थी थ्री सिक्सटी बाई ट्वेंटी सेवन। हमें पूछा क्या था, speed of A, speed of A थी थ्री एस, तो three sixty divided by twenty seven into three आ गया हमारे पास नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, तो फोर्टी आ गई हमारी स्पीड। ठीक, अगर आपको क्वेश्चन अभी भी समझ नहीं आया तो एक बार पीछे जाइए और वीडियो को फिर से देखिए। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है A does half as much work as B in one sixth of time. देखिए इस लाइन को समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये लाइन आप ठीक से समझ नहीं पाए तो आप पूरे क्वेश्चन का मतलब बदल दोगे। हमारी लाइन कह रही है A does half as much work as B in one sixth of time. जब मैंने ये क्वेश्चन फर्स्ट टाइम पढ़ा था तो मैंने इसको ऐसे इंटरप्रेट किया था कि ए जो है वो हाफ वर्क कर रहा है एक time में, ठीक, जो कि था वन सिक्स्थ। जब मैंने ये पढ़ा था मैंने इसको ऐसे बनाया था फर्स्ट time, ठीक है। और मैंने बी के लिए क्या किया था कि बी फुल वर्क कर रहा है सेम time में, ठीक है, जो कि है वन सिक्स्थ। मैंने ये क्वेश्चन ऐसे किया था जब मैंने फर्स्ट टाइम पढ़ा था, पर ये सरासर गलत था, ठीक है। स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ो और ऑब्जर्व करो कि हमारी स्टेटमेंट हमसे क्या डिमांड कर रही है। मैं आपको एक, एक एग्जाम्पल के तौर पे सिखाता हूं, आप कभी भी नहीं भूल पाओगे। एज्यूम करो कि वर्क जो है टोटल वो है सौ यूनिट्स का, बी जो है ये हंड्रेड यूनिट का वर्क करने के लिए सिक्सटी मिनट का time ले रहा है, ठीक है। अभी सभी एज्यूम्ड है। ये सिक्सटी कैसे लिया, क्योंकि उन्होंने वन सिक्स्थ कहा था। इतनी चीज हमने एज्यूम की। अब स्टेटमेंट पढ़ो, A does half work, half work यानी ए कर रहा है फिफ्टी यूनिट्स का काम, कितने time में, one sixth of the time, और बी के कंपैरिजन में तो ए कर रहा है वन सिक्स्थ ऑफ सिक्सटी मिनट्स में फिफ्टी यूनिट काम, यानी दस मिनट में। अच्छा, अगर ए दस मिनट में फिफ्टी यूनिट काम कर रहा है, टोटल काम हंड्रेड यूनिट है, तो वो कितना time लेगा हंड्रेड यूनिट काम को कंप्लीट करने में, बीस मिनट। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि इनकी time की रेशियोज क्या आई, ए इज टू बी की, ए ले रहा है बीस मिनट, बी ले रहा है साठ मिनट, तो इनकी time की रेशियो आ गई वन इज टू थ्री। इतनी चीज ठीक है। ये था एक तरीका एज्यूम करने वाला। दूसरा तरीका डायरेक्ट भी कर सकती हैं, वो है एमडीएच वाला मेथड, याद है जो मैंने आपको करवाया था। उसमें क्या होता है, ये एम होता था नंबर ऑफ पर्सन्स, डीएच होता था time के लिए, डिवाइडेड बाय डब्ल्यू होता था वर्क। तो ये चीज अगर हम इस क्वेश्चन पे अप्लाई करें, ए कर रहा है कितने time में, वन सिक्स्थ time में कितना वर्क, हाफ।
और बी कर रहा है वन time में कितना वर्क, पूरा। इतनी चीज समझ आई। A does half as as much work as B in one sixth of hour. अगर बी एक time एक घंटे में एक यूनिट का काम कर रहा है तो ए जो है वन बाई सिक्स आवर में आधा काम कर रहा है, ठीक। इसको सॉल्व किया, A by three is equals to B by one, तो ए बाई बी आ गया थ्री बाई वन एफिशिएंसी। इस मेथड से हमारी सीधी सीधी एफिशिएंसी आएगी। जो इससे पहले मेथड लगाया था उसमें ए इज टू बी की time की रेशो आई थी वन इज टू थ्री, ठीक है। ये बीस मिनट था, ये साठ मिनट था, तो time की रेशो आई थी वन इज टू थ्री। जब हम इनको इन्वर्स कर देंगे हमारे पास स्पीड की रेशो आ जाएगी थ्री इज टू वन, और स्पीड ही तो हमारी एफिशिएंसी होती है कि हम कितनी तेजी से कोई काम कर सकते हैं। तो आप मैच करके देख सकते हैं दोनों की जो एफिशिएंसी है थ्री इज टू वन की रेशो में ही आई है। अब करते हैं हम आगे का क्वेश्चन। एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है, ए एक दिन में तीन यूनिट काम कर रहा है, बी एक दिन में एक यूनिट काम कर रहा है, ठीक। हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि अगर वो दोनों एक साथ काम करना शुरू होंगे तो वो दस दिन लगाएंगे अपने काम को कंप्लीट करने में, ठीक है। ए कितना एक दिन में एक कितने यूनिट काम कर रहा है, तीन यूनिट। बी कितने यूनिट काम कर रहा है, एक यूनिट। तो दोनों मिलके एक दिन में चार यूनिट का काम कर रहे हैं, ठीक कह रहा हूं मैं। ए और बी दोनों मिलके एक दिन में चार यूनिट का काम कर रहे हैं। अगर वो दस दिन काम करेंगे तो वो कितने यूनिट का काम करेंगे, वो करेंगे दस दिन में चालीस यूनिट का काम, यानी चालीस यूनिट है हमारा टोटल वर्क। इतनी चीज क्लियर। नेक्स्ट कह रहे हैं कि बी कितना time लेगा अगर वो अकेला काम करेगा। बी एक दिन में कितना काम कर रहा है, बी एक दिन में एक यूनिट का काम कर रहा है, उसे करना है चालीस यूनिट, तो कितने दिन लगाएगा, एक दिन में एक यूनिट, तो चालीस यूनिट करेगा वो चालीस दिन में। सिंपल सा लॉजिक, ठीक। एफिशिएंसी कैसे निकालनी है मैंने आपको दो तरीके बता दिए। ये तरीका थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि फ्रैक्शन वाला है, पर अच्छा भी है और जल्दी भी इससे काम आएगा। दूसरा तरीका आपके पास मैंने आपको बता दिया कि आप एज्यूम कर लोगे हंड्रेड यूनिट और सिक्सटी मिनट, उसके बेसिस पर अपनी एफिशिएंसी निकालोगे। एक बार एफिशिएंसी लगी तो यही वाला मेथड लगना है हमारा आंसर निकालने के लिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर है। हमारा क्वेश्चन कह रहा है on selling an article at rupees five thirty, S P है five thirty, the gain is twenty percent more than the loss incurred on selling it at four seventy five, यानी एस पी सेकंड आ गई हमारे पास फोर सेवेंटी फाइव। उन्होंने कहा है कि अगर इस पे बेचेंगे तो हमें कुछ गेन होगा और इस पे बेचेंगे तो हमें कुछ लॉस होगा, और इनका जो गेन और लॉस का डिफरेंस है वो ट्वेंटी परसेंट है, ठीक है। यानी कि जो हमारे गेन हो रहा है वो ट्वेंटी परसेंट ज्यादा हो रहा है लॉस से। इतनी चीज क्लियर है।
अब बात करें तो ट्वेंटी परसेंट होता क्या है? ट्वेंटी परसेंट होता है वन बाय फाइव। अब देखिए यूजुअली हम क्या करते थे, जब प्रॉफिट या लॉस में हम वन बाय फाइव करते थे, इसको हम सीपी लेते थे और इसको हम प्रॉफिट या लॉस मानते थे, जिससे हम एसपी निकालते थे। पर यहाँ कंपैरिजन हुआ हो रहा है, कंपैरिजन किसका हो रहा है? देखो gain is twenty percent more than loss, loss के साथ कंपैरिजन हो रहा है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था फ्रैक्शन का जो डिनोमिनेटर होता है वो हमेशा वो टर्म आती है जिससे कंपैरिजन किया जा रहा है। यहाँ किससे कंपैरिजन किया जा रहा है? लॉस से। तो ये आ गया हमारा लॉस, गेन है वन मोर देन लॉस, तो गेन होगा हमारा सिक्स। ये चीज क्लियर हुई। अब हम लिख लेते हैं हमारे गेन और लॉस की रेशो। गेन है हमारा सिक्स, लॉस है हमारा फाइव। इतनी चीज क्लियर। तो अब हम क्वेश्चन में देखते हैं कि गेन हमें कब हो रहा है, जब हमारे पास एसपी है ये। अब एसपी है फाइव थर्टी, गेन क्या होता है? गेन होता है जब हमारी कॉस्ट प्राइस कम होती है सेलिंग प्राइस से, यानी हमने बेचा महंगा करके होता है। तो गेन आ गया एसपी माइनस सीपी, क्योंकि बड़े से छोटा माइनस करना है, तो सीपी आ गई हमारी ये। और लॉस क्या होता है, जब हमारी एसपी कम होती है और सीपी ज्यादा होती है, तो लॉस आ गया हमारा सीपी माइनस एसपी। एसपी क्या है यहां पर ये। अब हम इनको रेशो में लिख लेते हैं, ठीक है, और कंपेयर कर लेते हैं। तो हमारे पास आ गया 530 minus CP upon CP minus 475 और इनकी रेशियो थी सिक्स इज टू फाइव की। इतनी चीज क्लियर। अब बस क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, ठीक। ये सिक्स सीपी, ये फाइव इधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, ये माइनस का इधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा। तो पूरी इक्वेशन सॉल्व करने के बाद हमारे पास आएगा 5500 is equals to eleven CP, ठीक है। तो सीपी क्या आ गई हमारी 500। इतनी चीज क्लियर। अब हमें चाहिए 20% का प्रॉफिट, तो 500 पे अगर हम 20% का प्रॉफिट एक्सपेक्ट कर रहे हैं, हमारी एसपी क्या होगी? यही चीज ट्वेंटी फाइव ज़ा ट्वेंटी सिक्स ज़ा हंड्रेड, तो सिक्स हंड्रेड आ गई हमारी एसपी, ठीक है। कैसे किया हमने क्वेश्चन सॉल्व? स्टार्टिंग में हमने रेशियोज ले ली, लॉस इज टू गेन की, उनमें फॉर्मूलेज पुट किए और हमारा आंसर निकाल लिया। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सो, हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन कह रहा है, there are two vessel containing equal amount of mixture of hydrogen and helium in ratio this and this. देखिए फोर इज टू वन एक की रेशियो है, थ्री इज टू वन एक की रेशियो है। जो अमाउंट होगा इनकी टोटल क्वांटिटी होगी, फॉर एग्जांपल लगा लो इसकी भी सौ इसकी भी सौ, तो वो इक्वल होनी चाहिए, ठीक है। जैसे इसकी भी सौ इसकी भी सौ। अभी ये जस्ट एज्यूम करने के लिए कह रहा हूं मैं, ठीक। नेक्स्ट लाइन कह रही है 25% of the mixture from first vessel is taken out and put in second vessel. तो हम अपना क्वेश्चन बनाना स्टार्ट कर ही देते हैं। सो, जो पहला जो वेसल है उसमें हमारी फोर इज टू वन की रेशियो थी, दूसरे वेसल में थ्री इज टू वन की रेशियो। इन्होंने कहा इक्वल होने चाहिए। आप क्या करो, इनको ऐड अप कर दो, ये बन गया पांच ये बन गया चार, पर अभी तो इक्वल नहीं है। इक्वल करने के लिए हम पांच को कर देंगे चार से मल्टीप्लाई और चार को कर देंगे पांच से मल्टीप्लाई, यानी हमारा टोटल मिक्सचर आ गया बीस। अब ये इक्वल हो चुके हैं। तो हमने क्या किया, मान लिया कि वेसल वन और वेसल टू दोनों में बीस बीस लीटर का मिक्सचर है। अब ये इक्वल भी हो गए हैं। अब हम अपना क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू कर देंगे। देखिए हम बीस पर भी पूरा क्वेश्चन निकाल सकते हैं, एज्यूम्ड वैल्यू है ना बीस, हम इस पे भी पूरा क्वेश्चन निकाल सकते हैं क्योंकि हमारा आंसर जो है वो रेशियो में है। तो हमने वैसे अपना क्वेश्चन निकालना शुरू किया, बीस लिया इसका, बीस लिया इसका। बात करें मिल्क और वाटर की, तो ये मिल्क वाटर की रेशियो बनेगी फोर इज टू वन है, पांच की वैल्यू है बीस, एक की वैल्यू होगी चार, इतनी चीज क्लियर हुई। फोर इज टू वन में चार की वैल्यू क्या होगी, फोर फोर जा सिक्सटीन और एक की वैल्यू तो चार थी, इतनी चीज हमारी बन गई। ठीक है, मिल्क है सोलह यूनिट्स और वाटर है चार यूनिट्स। अब बात करते हैं इसकी, इसकी रेशियो थी थ्री इज टू वन की, ठीक, तो चार की वैल्यू आई बीस, एक की वैल्यू आ गई पांच, इतनी चीज क्लियर हुई। एक की वैल्यू पांच है तो तीन की वैल्यू क्या होगी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और एक की वैल्यू हो तो पांच ही थी, हमने निकाली हुई थी। इतना हमने क्वेश्चन लिख लिया। हमारी नेक्स्ट लाइन कह रही थी कि पच्चीस परसेंट मिक्सचर जो है वो निकाला जा रहा है, ठीक, पच्चीस परसेंट इस वाले में से निकाला जा रहा है, तो पच्चीस परसेंट बीस का क्या होगा, पांच, ठीक, तो ठीक है भाई, हमने पांच यूनिट्स निकालना है। किस रेशियो में निकलेंगे पांच यूनिट्स, फोर इज टू वन की रेशियो में, तो ये पांच है, ये भी पांच बन रहा है, यानी कि सीधा सीधा फोर, अ, मिल्क निकलेगा और वाटर निकलेगा कितना, वन। इतनी चीज क्लियर हुई। और ये निकलने के बाद कहां जा रहे हैं, ये एडअप हो रहे हैं इसमें, तो हम अपना पूरा प्रोसेस कर लेते हैं पहले। सो प्लस चार हो गया हमारा मिल्क में ऐड और प्लस वन हो गया हमारा वाटर में ऐड, ये हमारा आ गया उन्नीस, ये हमारा आ गया छह, तो उन्नीस इस टू छह बनी हमारी न्यू रेशियो। अब एक और चीज, ये तो हमने किया ऐड, ये निकला किसमें से था, ये निकला था हमारे इस बीस में से, तो यानी ये कम भी तो होगा, माइनस चार माइनस एक, तो हमारा ये वाला आ गया बारह इस टू थ्री की रेशियो। ठीक है, बारह इस टू थ्री ही मतलब लगा लो पंद्रह यूनिट बचा हमारे पास टोटल मिक्सचर, तो जिसमें बारह है मिल्क और तीन है वाटर। ठीक, नेक्स्ट लाइन उन्होंने कही है equal amount of mixture is taken out. Equal amount का है, यानी कि पहले इसमें से कितना निकला था, पांच यूनिट्स, वही पांच यूनिट्स अब इसमें से निकलेंगे। अगर उन्होंने इक्वल परसेंट कहा होता तो हम इस उन्नीस छह को ऐड करके पच्चीस बनाते, फिर इसका पच्चीस परसेंट निकालते, अगर उन्होंने परसेंट कहा होता तो। पर उन्होंने कहा है इक्वल अमाउंट, अमाउंट का मतलब पहले में से जितना निकाला था उतना ही हम अभी वाले में से निकालेंगे। तो हम इसमें से पांच यूनिट्स निकालेंगे। कितनी चीज क्लियर है, पांच यूनिट्स हमारी किस रेशियो में होगी, इसी रेशियो में जो अभी फॉर्म है, पांच यूनिट होगी हमारी उन्नीस इस टू छह की रेशियो में।
तो मैं ये कह सकता हूं कि 25 की वैल्यू है 5, एक की वैल्यू होगी पांच बाय पच्चीस which is equals to one by five. तो 19 की वैल्यू क्या होगी नाइनटीन बाय फाइव और 6 की वैल्यू क्या होगी सिक्स बाय फाइव। ये किस में ऐड होना है, ये इनमें ऐड होना है, यानी 12 में नाइनटीन बाय फाइव ऐड होना है और 3 में सिक्स बाय फाइव ऐड होना है। तो ठीक है, करते हैं। सो हमने लिख लिया 12 में नाइनटीन बाय फाइव ऐड होना है और सिक्स, तीन में सिक्स बाय फाइव ऐड होना है। तो करते हैं, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी प्लस नाइनटीन हो गए हमारे पास सेवेंटी नाइन बाय फाइव, और इस तरफ आ गया फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन प्लस छः, फिफ्टीन प्लस छः हो गया हमारे twenty one by five. Five से फाइव कटा, हमारी इधर की रेशियो आई seven, seventy nine is to twenty one. ठीक है, अब हमने ये चीज इसमें ऐड की थी, इसमें से नि, और निकाली किसमें से थी, इनमें से निकाली थी, तो इनमें से माइनस भी होगा, पर क्या हमें इनको माइनस करने की जरूरत है? हमारा क्वेश्चन कह रहा है what is the ratio of hydrogen to helium in first vessel. उन्होंने सिर्फ फर्स्ट वेसल की बात की है, अगर उन्होंने सेकंड वेसल की बात की होती तो हम इसमें से माइनस करते नाइनटीन बाय फाइव और इसमें से माइनस करते सिक्स बाय फाइव और हमारा आंसर आ जाता। ठीक, पर उन्होंने सिर्फ फर्स्ट वेसल की बात की है तो फर्स्ट वेसल तो हम पहले ही निकाल चुके हैं, हमें दूसरे वाले वेसल पे काम करने की जरूरत ही नहीं है। और ये था हमारा फाइनल आंसर। इसी के साथ हमारा जो पार्ट सेकंड है हाई लेवल मैथ्स का वो भी होता है खत्म। Thank you so much.